नमश्कार जैशी किश्या मित्रो स्वागत है एक बर फिर से आपका नित्य जोतिश्वारी में और मैं हूँ आपके साथ इनाक्षी चत्रुवेदी तो चलिए शुरू करते हैं आज का पंचाम आज दिनाक 11 अगस्त 2023 दिन शुक्रवार है तिथी रहेगी श्रावर अधिक मास की एक आदशी तिथी जो कि पूरी रात भी रहेगी और नक्षत्र रहेगा मिरिक्षरा नक्षत्र रहुकार का समय रहेगा सुबह साड़े दस बजे से बारा बजे तर जिसमें की कोई भी शु करते हैं आज की राशी फल की मेश राशी आज आपका अप्रत्याशित खर्च होने वाला है आप खर्चा अपनी पूजी से अधिक करेंगे आज आपको खर्च करने में बहुत सोचना पड़ेगा साथ या आज आपको आमदनी भी ठीक ठाक होगी आपको खर्चे पूरे करन का मामली अनबन परिवार में रह सकती है आज आपको हनुमान चीक का जाप करना चाहिए उनके बारा नामों को यागामन में जाप करना चाहिए जिससे आपका दिन और भी बेतर निकले आपका लखी नमबर तीन है और लखी कदर आपका लाल है प्रिशबराशी आज के दिन आपका अफ्षांदार रहने वाला है आतिक इस्तिती आपकी मजबूत बनी रहेगी नौकरी यात्रा और निवेश के लिए दिन आपके अनुखूल है आज कुछ अधिकारी आपके काम पर नजर रखेंगे साथी आपको आज साब्धानी से काम करना चाहिए जीवनसाथी के साथ संबंध आपके मजबूत रहेंगे भौतिक सुखों पर आप खर्चा करेंगे स्वास्ते आपका ठीक रहेगा आज आपको किसी सुहागे इस्त्री को सुहाग की चीज़ें दान करनी चाहिए जिससे कि आपका दिन और भी बेतर निकले आपका लखी नमबर 6 है और लखी गलर आपका सफेद है मिथुन राशी आज आपकी योजनाय फलिभूत होंगी कारिशेत में आज कुछ बद्राव होगा आज आपका मन कारे करने में लगेगा आज परिवार में आपका दिन उत्तम निकलेगा जीवन साथी के साथ आप अच्छा समय पिता पाएंगे आज परिवार में आपकी सधा सुनी जाएगी और मानी जाएगी और उसको महतपून तरीके से रखा जाएगा आप आज गीत संगीत में भी अपनी रुची बना सकते हैं यात्रा पर आपका योग बन रहा है और धनो बार्जन के लिए दिन बहुत शुब है आप नए अनुबंध में भी जा सकते हैं वेपार के लिए आप कई नई तरक्की की योजनाएं बनाएंगे आज आपको गडेश जी की पूजा करनी चाहिए साथ ही आज आप शुकरवार का वरत भी रख सकते हैं यह मालक्षमी जी की पूजा अर्जना करेंगे तो आपका दिन और भी बेतर निकलेगा आपका लखी नमबर शे है और लखी कलर आपका हरा है करक्राशी आज आपका पूजा पार्ठ में मन लगेगा आपका राजकिय सम्मान होगा साथ ही आज आपको धन अर्जन में आपको सफलता मिलेगी आर्थी किस्तिती आपकी मजबूत बनी रहेगी नई मित्रता से आपको कुछलाब होने वाला है विवसाय में आपकी आर्थी किस्तिती मजबूत रहेगी रेन देन में थोड़ा सा धान रखने की और साफधानी बरत आपका लखी नमबर शे है और लखी कलर आपका गहरा खरा है सिंख राशी आज आपका दिन वेवसाय प्रारम करने के लिए बहुत अनुपूद है वेवसाय में नई चुनोतियों का सामना करना पड़ सकता है लेकिन आप अपने आत्मे विश्वास और बल पर इससे विजय पाएंगे आज आपको धन की आर्थिक इस्तिती मजबूत होगी परिवार में थोड़ा सा मदबेध हो सकता है लेकिन जीवन साती से आपको सही मिलेगा स्वास्ते आपका समान्य रहेगा वहान और मशीनरी से साफधानी बरतनी चाहिए वेबसाय में नए अनुबंध हो सकते हैं आपको शांती से काम लेना चाहिए आज आपको सूरे पर जल चढ़ाना चाहिए अधित्य हिर्दे स्टोर्ट का पाठ करना चाहिए साथ ही शिव मंदिर में रुद्रभी शेख भी कराना चाहिए जिससे कि आपका दिन और भी बहतर निकले आपका लखी नमबर आठ है और लखी कलर आपका हरा है कन्या राशी कोट कचैरी के लिए आज का दिन अनुकूर रहेगा दिन आपका मिला जुला रहेगा आपको सहयोग मिलता रहेगा आज आपको अविवाहित लोगों के लिए विवा का प्रिसाव भी बिल सकता है的 कारशेत्र में आपको उच्ट अधिकारी से सहयत्य मिलेगी और आपको that कुछ प्रप्राप्त भी हो सकता है स्वास्ते आपका समाने रहेगा आज आपको कहीं यात्रा के लिए भी जाना पड़ सकता है आप कोई हरी चीज दान करें या हर एक वस्तर दान करेंगे तो आपके लिए दिन और भी भेतर निकलेगा आपका लखी नमबर आठ है और लखी कदर आपका गहरा हरा है तुला राशी संपत्य के कारे में आज आपको सपलता मिलेगे और लाब होगा बीरोजकारी दूर होगी व्यवसाए में आपको आर्थिक लाब होगा आज बन आपका प्रसंद रहेगा परिवार में भी हल्शोल दास बना रहेगा किसी निवेश में आज आप करना सोच सकते हैं व्यपार में आज आपको किसी बड़े धनलाब होने की संभावना है स्वास्ते आपका समाने रहेगा और जीवन साथी का आपको सहयोग मिलता रहेगा आज आपको मालक्ष्मी के एक सवात नाम के कजाब करना चाहिए साथ ही रश्मी भगवायन की पूजा भी करनी चाहिए आज आपका लखी नमबर आठ है और लखी कदर आपका सफेद है व्रिष्चिक राशी आज आपके साहस और पराक्रम में विर्थी होगी स्वास्ते आपका ठीक रहेगा चुस्ति फूर्थी बनी रहेगी आज वेबसाई के लिए भी दिन ठीक है परिवार में आज विवाद करने से बचे रहें जीवन साथी का सायोग मिलेगा साथी आज आज आपको मान परतिष्ठा भी उच्वधिकारियों से मिसकती है कारे में थोड़ा परिश्रम ज्यादा करना पड़ेगा आगे की जनाय बनाने के लिए आज आपको हनुमान जी का पाठ करना चाहिए और साथी आज लक्ष्मी जी पर दाल फूर चलाना चाहिए जिससे कि आपका दिन और भी बेतर निकल आपका दकी नमबर आठ है और अकी कदर आपका लाल है धनुराशी आज मेहनत अधिक होगी बुद्धी और विवेक से कारे करने पर आज आपके विगन और बाधाये दूर होगी क्रोध और उत्तेजना पर सहियम रखे किसी से फादु वाद विवात में ना पड़े आज आप किसी देन-देन में साफधानी बढ़ते साथ ही वहरण च लाते वक भी थोड़ी साफधानी बढ़ती चाहिए स्वास्ते आपका उत्तम रहेगा लेकिन आज आपको किसी बुरी खबर का सामना भी करना पड़ सकता है किसी काम के चलते आपको यात्रा पर भी जाना पड़ सकता है आज आपको सफेज चीजों का दान करना चाहिए साथ ही आपको केले का पोधा भी अपने घर के दक्षबोन में लगाना चाहिए जिससे की आपका दिन और भी बेतर निकलें आपका लखी नमबर तीन है और लखी कदर आपका आज हरा है मगर राशी आज आपको महनत का फल मिलेगा कारे सिध्धी होगी व्यपार भी आपका ठीक चलेगा व्यपार और नौकरी नई गती पकड़ेंगे साथी आज आज आपको आर्थिक लाब भी हो सकता है स्वास्ते के प्रती लापरवाही ना करें स्वास्ते का पूरा पूरा ध्यान रखें आज आज आपको नई मित्र और नई योजनाय बनाने का भी मौका मिलेगा मान प्रतिष्ठा में भी आपकी वृत्थी होगी आज आपको मालक्ष्मी और विश्ण भगवान की पूजा और वृत्थ करना चाहिए जिससे कि आपका दिन और भी भेतर निकले आपका लखी नमबर पाँच है और लखी कदर आपका गुलाबी है कुम्भराशी आज आपको कुराने मित्र और संबंधी मिलेंगे कुछ अच्छे समाचार आपको सुनने को प्राप्त होंगे व्यपार आपका अच्छा ठीक ठाक रहेगा आर्थिक इस्तिती आपकी दिर्ड रहेगी धन आगमन के योग बन रहे है व्यपार और व्यवसाय के लिए अनुकूर पलिस्तितियां बनेंगी स्वास्ते आपका ठीक रहेगा साथ ही आज आज आपको परिवार के साथ कहीं यात्रा पर जाने का मन बना सकते हैं लेकिन विदेश यात्रा आपकी इतनी सफल नहीं रहेगी आज आपको शिव जी पर जल भी शेक करना चाहिए जिससे कि आपका दिन और भी बहतर निकले आपका लखी नमबर चार है और लखी कलर आपका आस्मानी है मीन राशी व्यपारी किस्तिति आज आपकी मजबूत रहेगी आज आपको व्यवसाई की आत्रा में सफलता मिलेगी आपको निवेश करने की सोच रहे हैं तो आज का दिन आपके दिन शुब है कोड कचैरी के मामलों में आज आपको सफलता मिलेगी जीवन साथी के साथ आप कुछ आनंद के समय बिता पाएंगे स्वास्ते आपका ठीक रहेगा परिवारिक समस्यां ज्यादा परिशान नहीं करेंगी जो परिशानी चग रही थी वो सुलच्टी हुई नजर आएंगी आज आपको निर्धन व्यक्तियों को भोजन कराना चाहिए जिससे कि आपका दिन और भी भेतर निकले आपका लखी नमबर साथ है और लखी कदर आपका आसमानी है यह थे आज की राशी फल इसी के साथ बने रहेए जस्बार 24 के साथ मैं मिनाक्षी चत्रवेदी अब आपसे विदा लेती हूँ कद फिर मिरूंगी तब तक के लिए जै हिंद जै भारत वंदे मातरा सर्वेश्याम सौस्तिर भावतू नमस्कार आपका दिन शुभ हो